प्रोब्लम नंबर 29 केमिकल काइनेटिक्स चेप्टर का नाम है बच्चों और NCRT से हम लोग स्वल्व कर रहे हैं नंबर है 29 कुस्चन को पढ़ें समझें इसके बाद में यह बहुत भी आसाली से बनेगा बसरते फर्मूला को द्यान में रखें कि कहता है दर डिकंपोजीशन ओफ केक इंटो प्रोड़क्ट पहले तो कह रहा है कि ए जो है ए जो है रियक्टेम्ट एक कर्वर्ट हो रहा है प्रोड़क्ट है अब कहता है ए इंटो प्रोड़क्ट है वैल्यू ऑफ के यहां के का वैल्यू दिया हुआ है यानि के इसकल तो 4.5 इंटो 10 तो दा पावर 3 पर सेकेंड है आइट 10 डिग्री सेंटिग्रेट यानि टी भी दिया हुआ है 10 डिग्री सेंटिग्रेट आपका दिया हुआ है इसको अगर कैलमीद में बदलना है तो 273 पलस 10 इजी कर्टू क्या हो जाएगा 283 यानि इनर्जी भी आपका दिया हुआ है 60 कीलो जूल है अगर कीलो जूल में कनवर्ट करना है तो क्या करेंगे 60 इंटो 1000 है इसकल टू 6 पर 3 0 यानि क्या हुझेगा जूल को जाए अब बच्चों हम लोग को देखना एट वाट टेम्प्रेचर उडबी के बी कहता है कि टेम्प्रेचर यानि यहां के वन दिया हुआ है के टू यहां जो है वेच्चों आपको दिया हुआ है 1.5 इंटो 10 टू दा पावर 4 पार सेकेंड और टी टू आपसे पूछ रहा है के टू पूछ रहा है अब यह सारा चीज दिया हुआ है और टेम्प्रेचर जो है इतना रेट के पर पूछ रहा है तो ध्यान में रखना है कि कौन फर्मूला का इस्तेमाल करेंगे जिसमें टी वन और टी टू दोनों आता है तो बच्चो एक फर्मूला हम लोग सोल किये थे वीडियो ओपेंड करके जरूर देखियेगा लॉग के टू बाई के वन इस कल टू ई ए डिवाइड़ बाई 2.303 और यहां है वन बाई टी वन बाई टी टू एकी फर्मूला है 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 अब इस फर्मूला में सारा सीज दिया हुआ है और टी तो निकालना है आपसे हैं क्या करेंगे लॉग के टू कितना दिया हुआ है 1.5 x 10 to the power 4 divided by 4.5 x 10 to the power 3 पर सेकेंड पर सेकेंड खतम हो जाएगा is equal to यहां यह दिया हुआ है 60 kilojoule जिसको हम लूग convert किये हैं जूल में divided by 2.303 और का मान हुआ है 8.314 जूली पर काली पर मोल यहां हो जाएगा 1 by t1 दिया हुआ है बच्चो 2 8 3 minus 1 by t2 यह सारा चीज तो हम लोग डाल दिये अब इसको सोल्व करना है तो सोल्व तो बच्चों गुना भाग इतना ले है कि अब इसको हम लोग क्या करेंगे काड़ रते हैं यह 3.3.33 से कट जाएगा यहां बरूप जाएगा लॉग 3.33 इसको अब इसको उना भाग करेंगे यानि 60,000 divided by 2.303 into 8.314 तो बच्चुआ जाएगा 31, 32.62 हैने इसका कल्कुलेशन अगर करते हैं इधर दो जाएगा आपका 283K2 हैने 283K2 इसके बाद क्या हो जाएगा टी टू 22-283 एही हो जाएगा बच्चुआ अब क्या करेंगे करना कुछ नहीं है लॉग 3.33 का अगर निकालते हैं तो 0.5228 आता है इसकल टू 31, 32.62 और यहां हो जाएगा टी टू माइनस 283 डिवाइड़ बाई 283K2 अब क्या करेंगे इसको इधर ले आएगे यानि टी टू टी टू माइनस 283 डिवाइड़ बाई 283 एहां जो है बच्चों केटू कहां से आग लिया टी टू होगा टी टू टी टू है ने यहां जाएगा टी टू एज कल टू 0.5228 डिवाइड़ बाई 313262 यहां बच्चों क्रॉस मल्टिपिकेशन करेंगे तहीं आ जाएगा 31, 32.62 टी टू माइनस 2283 इस कल टू 0.5228 इंटू 283 टी टू यह तो हो गया बच्चों अब क्या करना है उच नहीं करना है इसको यह दोनों में मल्टिप्लाइ करेंगे यानि 3132.62 टी माइनस 283 इंटू 31, 32.62 इसको अगर मल्टिप्लाइ करते हैं बच्चों तो यह आ जाता है 147.95 टी अब यहां क्या करना है कि इधर भी है टी टू इधर भी है टी टू इपल के राइट साइड में इसको हम लोग लेप्ट साइड में लेके चलाते हैं ते गया जाएगा 3132.62 टी टू माइनस 147.95 टी टू इसको अगर आप मल्टिप्लाइ करते हैं ते यह आ जाता है 8 8 6 5 3 1.46 यह तू आगे है बच्चु अब क्या करेंगे उच्छ नहीं करना है ती टू को फॉमल ले लेना है यानि ती टू 3132.62 माइनस 147.95 इसको टू 8 8 6 5 3 1.46 बच्चो देख रहे हैं कितना लंबा चौड़ा कल्कुलेशन है रहे और यह सब कल्कुलेशन करने से क्या होगा कि आपका calculation बहुत ही strong होगा और कितना भी बड़ा लंबा चवड़ा जो है गुना भागे उसको आसानी से आप solve कर सकते हैं इसको अगर घटाएंगे तो 29298 4.6 तो कुछ भी आ सकता है देख लिएगा कितना लंबा चवड़ा है 88653146 अब क्या करेंगे 82 is equal to 88653146 divided by 2984.62 काटेंगे ते लगभब आवेगा 297 Kelvin यहीं तो आपका बच्चो अंसर है और इस Kelvin को temperature में बदलने के लिए क्या करेंगे 273 इसमें से घटा देने बाकि जो remaining बचेगा वहीं आपका अंसर हुआ regular class करते रहेए जो भी problem है comment करके आप बताएए आपके problem को solve किया जाएगा इसी के साथ बच्चो दान दाएगा